मान लो एक ऐसा है, ये ऐसा है और ये मान लो ये ऐसा है। चलो बताओ क्या हो रहा है यहाँ पे। Hello everyone, welcome back to my channel concept ka funda। ज़्यादातर बच्चों को ग्राफ्स में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, खासकर kinematics में। तो आज हम लोग इस वीडियो में ग्राफ्स को देखेंगे जो कि रिलेटेड होगा आपके kinematics चैप्टर से। kinematics का मतलब क्या होता है? Physics में जब आप मोशन के बारे में पढ़ते हो, ऑब्जेक्ट जो है वह मूव कर रहा है, इसके बारे में जब आप पढ़ते हो तो इसको कहा जाता है kinematics. इसमें हम लोग कॉज ऑफ मोशन के बारे में नहीं पढ़ते, मोशन क्यों हो रहा है इसके बारे में नहीं पढ़ते हैं kinematics में। सिर्फ पढ़ते हैं कि बॉडी मोशन में है, रेस्ट में है, वेलोसिटी में है, एक्सेलरेशन में है, इसके बारे में पढ़ते हैं। ठीक है, कॉज के बारे में हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। इसमें बात करते हैं हम लोग डिस्टेंस का, displacement का, फिर आता है बात स्पीड का और वेलोसिटी का। ठीक है, और भी बहुत सारे बातें हैं, पहले इनको समझ लीजिए। डिस्टेंस, displacement, इन दोनों में क्या अंतर होता है, ऐसे एग्जाम्पल से समझो। जैसे मान लो यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है और यहाँ से वो इतना दूर पे गया, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस है हंड्रेड मीटर। ठीक है, यहाँ से वो बी पॉइंट पे गया, कोई भी ऑब्जेक्ट ए पॉइंट से बी पॉइंट तक गया, जिसका डिस्टेंस कितना है हंड्रेड मीटर। तो ये डिस्टेंस समझ में आ गया। यहाँ से स्टार्ट किया वो, ठीक है, इसका ये ओरिजिन है, ओरिजिन हम इसको बोलते हैं। यहाँ से स्टार्ट किया, बी पॉइंट पे पहुंचा, इसका डिस्टेंस है हंड्रेड मीटर। फिर वो कुछ देर बाद क्या करता है, वापस यहाँ आ जाता है। ठीक है, जो कि ये जो वापस आया है वो है मान लो टेन मीटर। ठीक है, वापस जो इस तरफ आया है ये है टेन मीटर, यानी अब वह कितना डिस्टेंस चला होगा, हंड्रेड टेन मीटर। ए से बी तक गया हंड्रेड मीटर, वहां से फिर टेन मीटर और चला, वन हंड्रेड टेन मीटर इसका डिस्टेंस हो गया। लेकिन displacement, displacement को हम लोग ओरिजिन से देखते हैं, यानी वो ओरिजिन से कितना दूर है, ओरिजिन से कितना दूर है। तो ये पूरा है आपका हंड्रेड, इतना टेन ये वापस पीछे की तरफ आया है, यानी वो नाइन्टी मीटर के दूरी पे अभी भी है ओरिजिन से। तो ये नाइन्टी मीटर जो डिस्टेंस है इसको आप displacement बोलते हो। ठीक है, displacement का मतलब समझ में आया, डिस्टेंस, डिस्टेंस जो आप टोटल पाथ कवर किए हो उसको डिस्टेंस बोलते हो। और displacement का मतलब होता है कि आप ओरिजिन से मिनिमम कितना डिस्टेंस पे हो। ठीक है, एक और एग्जांपल से समझो। जैसे मान लो कोई इस तरह से चल रहा है, ठीक है, यहाँ पे ए है, कुछ दूर पे वो बी पॉइंट पे चला जाता है, यहाँ से इस रास्ते से ऐसे वो बी पॉइंट पे चला जाता है। तो डिस्टेंस जो होगा वो ये डिस्टेंस होगा इसका, ठीक है। ये जो रास्ता ये, ये जो कवर किया, ये जो पाथ कवर किया, ये उसका डिस्टेंस होगा, लेकिन displacement ये हो जाएगा। समझ में आया? ये displacement है और यहाँ ये जो कवर किया ये डिस्टेंस है। अब समझ में आया क्या होता है डिस्टेंस और displacement? Displacement यानी आप अभी और पहले कहाँ थे और अभी कहाँ हो, पहले कहाँ थे अभी कहाँ हो, उनके बीच का जो मिनिमम डिस्टेंस होता है वो होता है displacement. और डिस्टेंस क्या होता है, जो आप टोटल पाथ कवर किए हो वो डिस्टेंस होता है। ये समझ में आ गया? तो डिस्टेंस पर यूनिट सेकेंड, आप उसको स्पीड बोलते हो, यानी एक सेकेंड में आप कितना दूर जा, जा रहे हो, एक सेकेंड में आप कितना दूर जा रहे हो उसको स्पीड बोलेंगे। और जब displacement की बात करेंगे तो वहाँ पे वेलोसिटी का जिक्र होगा, ठीक है। यही काम वेलोसिटी है, ठीक है। वेलोसिटी में बस डायरेक्शन आ जाता है, स्पीड में सिर्फ हम लोग मैग्नीट्यूड की बात करते हैं। क्लियर हो गया बात? ज़्यादा इसमें कुछ अंतर नहीं है, ठीक है, इन दोनों में ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है, बस वेलोसिटी में हम लोग थोड़ा सा डायरेक्शन का जिक्र कर देते हैं। वेलोसिटी निगेटिव हो सकता है, स्पीड में सिर्फ मैग्नीट्यूड आता है, इसलिए स्पीड कभी भी किसी का निगेटिव नहीं हो सकता है, ठीक है। वेलोसिटी में हम लोग निगेटिव भी देखते हैं। तो डिस्टेंस और displacement समझ में आ गया, स्पीड और वेलोसिटी समझ में आ गया। अब हम लोग थोड़ा सा ग्राफ को देखते हैं। अब ये देखिए, यहाँ पे ये वाला एक्स एक्सिस होता है, ये वाला वाई एक्सिस होता है, ठीक। अब इस बॉक्स को देखिए, ये बॉक्स बनाना आप नाइन्थ टेंथ में सीखे होंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक्स पे जब वन है तो वाई पे कितना है, टू है। ये एक्स पे वन है तो वाई पे कितना है, ये टू है, यानी वो पॉइंट यहाँ पे लाई करेगा, ये वाला पॉइंट। देखिए ये पॉइंट हम लोग ऐसे लिखते हैं, two three three four four five. पहले आपको एक्स लिखना है और उसमें कितना वाई है वो लिखना है। पहला एक्स दूसरा वाई, पहला एक्स दूसरा वाई, वन, एक्स पे वन तो वाई पे टू, ठीक है। फिर देखो टू थ्री है, ये टू और ये थ्री यहाँ पे, ठीक दिख रहा है। फिर देखो थ्री फोर है, ये थ्री और यहाँ पे फोर, ठीक। और क्या है फोर और फाइव, ये रहा फोर फाइव, चेक करो।
ठीक है, फोर पे ये फाइव है। इस तरह से ग्राफ आ रहा है। और ये लाइन जब आप ज्वाइन करोगे तो स्ट्रेट लाइन आएगा, इस तरह से स्ट्रेट लाइन आएगा, ये ऐसे जाएगा, ठीक। अब समझो यहाँ पे हुआ क्या है, यहाँ पे y one two three four बढ़ता जा रहा है, x one two three four five बढ़ता जा रहा है x, उसी के अनुसार y भी टू थ्री फोर फाइव बढ़ता जा रहा है। देख रहे हो, टू थ्री फोर फाइव बढ़ता जा रहा है। इसमें गैप जो है वो चेंज नहीं हो रहा है। चेक करो, x इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में वन का गैप है, वन का गैप है, वन का गैप है, यानी ये सेम टाइप से बढ़ता जा रहा है, इसलिए ये स्ट्रेट लाइन आ रहा है। अब खुद सोचो, ध्यान से सोचना कि x पे वन है, y पे टू है, ठीक है, टू पे ये फोर हो जाए, ठीक है, थ्री पे ये नाइन हो जाए, फोर पे ये ट्वेल्व हो जाए, तो ग्राफ आपका ऐसा आएगा, स्ट्रेट नहीं आएगा। कैसा आएगा बोलो, वन पे एक्स वन पे ये टू है, वन पे टू है, ठीक है। अब देखो टू पे ये फोर हो जाएगा, यानी टू पे ये फोर हो जाएगा, यानी ये थोड़ा सा ऊपर आ जाएगा। देखना ध्यान से, ये वाला लाइन जो था ये थोड़ा सा ऊपर आ जाएगा। थ्री पे नाइन है, थ्री पे यहाँ पे फोर था, थ्री पे नाइन होगा तो ये थोड़ा सा ऊपर आ जाएगा, ये ग्राफ ऐसे हो जाएगा, ठीक है, स्ट्रेट लाइन नहीं आएगा आपका। देखो ध्यान से क्या हुआ, ये ऊपर उठ गया, ये वाला और ऊपर उठ गया, ये थोड़ा सा ऊपर उठा। समझ में आ रहा है कि ये लाइन स्ट्रेट क्यों नहीं आया? स्ट्रेट क्यों नहीं आया? क्योंकि इनके बीच का जो गैप था ना वो अलग-अलग है। पहले वाले में क्या था, सेम गैप था, वन वन का डिफरेंस था। इसमें देखो, इसमें टू का डिफरेंस है, इसमें फाइव का डिफरेंस है, इसमें थ्री का डिफरेंस है, तो स्ट्रेट लाइन नहीं आएगा। क्लियर हो गया बात? अब समझो कि अगर यहाँ पे सेम होता, सेम गैप होता तो कैसा ग्राफ आएगा, जरा एक बार सोचो और इमेजिन करो कि यही ग्राफ उस वक्त कैसा होगा जब इन दोनों के बीच में जो गैप होगा वो सेम होगा। देखो ध्यान से, ऐसा ग्राफ आएगा कि नहीं आएगा? सेम गैप है कि नहीं? देखो टू टू का गैप है, देखो स्ट्रेट लाइन आ गया ना। चेक करो, वन पे टू, एक्स वन पे टू, टू पे फोर, टू पे फोर, ठीक, थ्री पे सिक्स, फोर पे एट, ठीक, स्ट्रेट लाइन आ रहा है। यानी एक बात तो समझ में आ गया कि अगर इनके बीच का गैप सेम है, ठीक, तो ये लाइन जो है वो स्ट्रेट आएगा, ठीक। आप y देख रहे हो, इस बात को चेक करो, वो ये जो x एक्सिस है इसको हम लोग चेंज नहीं कर रहे हैं, ये चेंज करेंगे तो फिर अलग हो जाएगा कहानी। हम लोग x को कांस्टेंट रखे हुए हैं, ठीक, y को चेंज कर रहे हैं। अगर इसका गैप सेम है, अगर इसका गैप सेम है तो स्ट्रेट लाइन आ रहा है। अगर इसका गैप में चेंजेस है, कभी ज़्यादा हो जा रहा है, कभी ज़्यादा से ज़्यादा हो जा रहा है, कभी कम हो जा रहा है, तो ये स्ट्रेट लाइन नहीं आएगा। इस बात को समझो ध्यान से। ये जो हमारा एक्स एक्सिस था, इसको हम लोग टाइम बोल रहे हैं, यानी एक्स एक्सिस पे हम लोग टाइम लिखा करेंगे आपसे, ठीक। ये वाई एक्सिस है हमारा, ये वाई एक्सिस पे हम लोग displacement लिखा करेंगे, ठीक। ये आप फिक्स कर लो हमेशा, टाइम आपको हमेशा एक्स एक्सिस पे लिखना है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये आसान होता है। टाइम आप एक्स एक्सिस पे लिखना हमेशा, ठीक है। और ये वाई एक्सिस पे आप displacement लिखना, वेलोसिटी लिखना, एक्सेलरेशन लिखना, जो भी लिखना इधर लिखना। टाइम को हमेशा नीचे एक्स एक्सिस पे लिखना, ठीक है। अब देखो हमारा ऊपर में क्या था, एक्स और वाई था ना, एक्स पे क्या है, टाइम है, यहाँ नीचे वाई था आपका, ये हो गया displacement, ठीक। अब देखो एक सेकेंड, दो सेकेंड, तीन, चार, ये हमेशा कांस्टेंट रहेगा, ये ना बढ़ेगा ना घटेगा, सेम रफ्तार से वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे चलता चला जाएगा, ठीक। तो टाइम को हम लोग चेंज नहीं करेंगे, वन टू थ्री फोर ऐसे ही चलेगा। displacement मान लो वन पे वो टू है, टू पे थ्री है, थ्री पे फोर है, फोर पे फाइव है, ठीक। अब इसका ग्राफ देखो कैसा आएगा, सेम पहले वाला जैसा हो गया, पहला जो ग्राफ बताया सेम उसी के जैसा है। देखो एक सेकेंड पे वो कहाँ पे है, दो मीटर पे है, ये रहा आपका। दूसरा सेकेंड पे वो तीन मीटर पे है, ये आ गया यहाँ पे, ठीक। तीसरा सेकेंड पे वो चार पे है, यहाँ आ गया, ठीक। फोर पे वो, फोर पे वो फाइव पे है, ठीक। देखो स्ट्रेट लाइन आ रहा है बिल्कुल, देख लेना थोड़ा सा ऊपर नीचे तो होगा ही। देखो ये स्ट्रेट लाइन ही आएगा, चेक कर लेना आप लोग, ग्राफ पे बना लेना, ये स्ट्रेट लाइन आएगा, ठीक। तो ये स्ट्रेट लाइन आ रहा है, इसका क्या मतलब है उसको यहाँ से समझो। एक एक यहाँ पे एक एक का डिफरेंस है, देख रहे हो। ये स्ट्रेट लाइन आने का क्या मतलब है, यहाँ पे सेम, यहाँ पे सेम गैप है सब में, ठीक। यहाँ पे एक सेकेंड में वो एक मीटर गया, एक सेकेंड में वो एक मीटर गया, एक सेकेंड में एक मीटर गया। यहाँ से आप इसका वेलोसिटी भी निकाल सकते हो। बताओ वेलोसिटी कितना होगा, बोलो वन मीटर पर सेकेंड, यानी वो एक मीटर कवर कर रहा है एक सेकेंड में, तो वेलोसिटी हर जगह पे one metre one metre one metre per second है, ठीक। तो इसलिए ये स्ट्रेट लाइन आया। तो आप क्या कहोगे कि ऑब्जेक्ट कैसा है, यूनिफॉर्म मोशन में चल रहा है। यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है, जब वो सेम डिस्टेंस सेम टाइम में कवर करता है, ठीक है। जैसे एक एग्जांपल देखो, ये हमारा ओरिजिन है, ठीक, ये हमारा रास्ता है, ये वन मीटर है, ये दो मीटर है, ये तीन मीटर है, ये चार मीटर है, ये पाँच मीटर है, ठीक है। ये डिस्टेंस इन, इनके बीच का गैप ऐसे रास्ते पे हम लोग ऐसे बना दिए, ठीक। अब मान लो ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, कोई भी ऑब्जेक्ट ले लो, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट है आपका, ये यहाँ से चलना शुरू किया, एक सेकेंड के बाद यहाँ पे आ गया, अगले सेकेंड के बाद यहाँ पे आ गया, ठीक है, ऐसे ऐसे करके चल रहा है। तो ये ऑब्जेक्ट जो इस डायरेक्शन में चल रहा है उसका वेलोसिटी कितना होगा, वन मीटर पर सेकेंड, ठीक। बताओ तीसरे सेकेंड पे कहाँ पे है वो, चा-, चार मीटर पे, यानी यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे है तीसरे सेकेंड में, ठीक। तो ये आपका क्या दिखा रहा है, displacement दिखा रहा है, ठीक। ये displacement एक सेकेंड में यहाँ पे होगा, फिर अगले सेकेंड में यहाँ ऐसे करके चल रहा है ऑब्जेक्ट, ठीक। और वेलोसिटी भी इसका कांस्टेंट है हमेशा। वेलोसिटी कांस्टेंट होने की वजह से क्या हो रहा है, ये स्ट्रेट लाइन आ रहा है। वेलोसिटी कांस्टेंट होने का मतलब है कि वह सेम डिस्टेंस उतना ही टाइम में कवर कर रहा है। एक सेकेंड में एक मीटर कवर कर रहा था तो हमेशा वो एक सेकेंड में एक मीटर ही कवर कर रहा है, ठीक। तो ऐसे मोशन को हम लोग क्या कहते हैं, यूनिफॉर्म मोशन कहते हैं, ठीक है। इसको यूनिफॉर्म मोशन कहो या यूनिफॉर्म वेलोसिटी कहो, ठीक है। ये यूनिफॉर्म वेलोसिटी से चल रहा है, यानी यूनिफॉर्म मोशन में ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस चेंज नहीं हो रहा है बार बार, उतना ही देर में वो उतना ही चल रहा है। क्लियर हो गया बात? तो ये स्ट्रेट लाइन आएगा, ये चीज़ समझ में आ गया। अगर मान लो कहीं पे भी ऐसे लिखा हो, ये है आपको displacement और ये आपका है टाइम, अगर स्ट्रेट लाइन ऐसे दिया हुआ तो आप क्या कहोगे, ये किसका ग्राफ है, ये किसका ग्राफ है, तो यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ है। ऑब्जेक्ट कैसे चल रहा है, तो यूनिफॉर्म वेलोसिटी से चल रहा है, यानी उसका डिस्टेंस उतना ही कवर हो रहा है जितना वो पहले कवर कर रहा था, ठीक है। एक सेकेंड में एक मीटर पे था तो अगले सेकेंड में वो दूसरे मीटर पे जाएगा, ना कि चार मीटर या पाँच मीटर पे चला जाएगा, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना। अब इसका ग्राफ ड्रॉ करो, जैसे वन टू थ्री फोर ये टाइम चल रहा है, तो यहाँ पे ये फोर है, ये फोर है, ये फोर है, ये फोर है। इसका ग्राफ कैसे आएगा जरा देखो, वन पे वो फोर पे है, ठीक है, टू पे भी फोर ही पे है, थ्री पे भी फोर पे है, फोर पे भी फोर पे है। ये हो क्या रहा है, ये हो क्या रहा है जरा चेक करो, ये हो क्या रहा है, टाइम बढ़ता जा रहा है, उसका displacement बढ़ नहीं रहा है, यानी वो कहीं पे रुका हुआ है, ठीक है। ये रास्ता है उसका, यहाँ से यहाँ गया कितना दूरी पे, चार मीटर पे, और यहीं पे वो बैठा हुआ है, यहीं पे खड़ा है, आगे नहीं बढ़ रहा है, तो उसका ग्राफ ऐसा आएगा। समझ में आया? ये क्यों, ये क्यों, ऊपर क्यों, यहाँ नीचे क्यों नहीं, इधर क्यों नहीं, यहाँ पे जाके वो रुका था ओरिजिन से, यहाँ पे मान लो ओरिजिन रहा होगा, यहाँ से वो गया और यहाँ पे हम लोग टाइम स्टार्ट किए। टाइम मेरा कहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ पे, इधर टाइम स्टार्ट नहीं हुआ था। टाइम स्टार्ट करने का क्या मतलब है कि जब आप उस ऑब्जेक्ट को देखना शुरू किए उस वक्त का टाइम, तो यहाँ पे जब हमारा टाइम स्टार्ट नहीं हुआ था तो हमने देखा कि वो ऑब्जेक्ट पहले ही यहाँ पे था, यहाँ पे था, इस पॉइंट पे ऑब्जेक्ट पहले ही था, यानी टाइम शुरू होने के बाद हम लोग चेक किए उसको कि उसका displacement चार मीटर से आगे बढ़ नहीं रहा है, यानी वह दूर ओरिजिन से चार मीटर पर पहले ही चला गया था और वहाँ, वहाँ जाकर वह रुका हुआ। ये बात समझ में आ गया कि नहीं आ गया?
अगर मान लो ऐसा नहीं होता, वो ऐसे जाता और इसके बाद ऐसे हो जाता, ये ग्राफ यहाँ से यहाँ जाता और इसके बाद ऐसे होता। अब देखो इसमें क्या अंतर है, देखो टाइम जब मेरा स्टार्ट हुआ तो वो ऑब्जेक्ट यहाँ से चलना शुरू किया, ठीक, यहाँ से चलना शुरू किया, चल रहा है ऑब्जेक्ट चल रहा है, यहाँ पे आने के बाद ये लाइन ऐसे हो गया, यानी parallel to the time axis हो गया, ये पैरेलल हो गया, टाइम एक्सिस के पैरेलल हो गया। तो हम क्या कहेंगे, ऑब्जेक्ट चार मीटर पे जाके रुक गया। कितने देर बाद, देखो दो सेकेंड बाद, ठीक है, दो सेकेंड बाद वो ऑब्जेक्ट क्या किया, यहाँ तक पहुँचा और उसके बाद वहाँ जाके रुक गया या खड़ा हो गया। टाइम बढ़ता जा रहा है, वो बढ़ नहीं रहा, तो उसका ग्राफ ऐसा आएगा। सोचो पहले वाले में क्या था, पहले वाले में जब मेरा टाइम शुरू हुआ था तो वो ऑब्जेक्ट पहले से चार मीटर पे था। इन दोनों ग्राफ का डिफरेंस समझो, पहले वाले में ऐसा ग्राफ आ रहा है, चार से यहाँ से स्टार्ट होकर ऐसे आ रहा है। इसका क्या मतलब है कि जब टाइम स्टार्ट हुआ तो ऑब्जेक्ट पहले से यहाँ पे था, ठीक है, यहाँ से इस तरफ चलना शुरू नहीं किया, ठीक। अब देखो ये ग्राफ जो था, इस ग्राफ में क्या अंतर है कि वो ऑब्जेक्ट जब हमारा टाइम स्टार्ट हुआ तो वो ऑब्जेक्ट चलना शुरू किया, टाइम स्टार्ट होने के बाद चला, टाइम स्टार्ट हुआ ऑब्जेक्ट चलना शुरू किया, मान लो दो या तीन सेकंड पे जाके कहाँ पे रुक गया, चार मीटर पे रुक गया। तो हम कहेंगे कि वो जब चलना शुरू किया इतने देर बाद बॉडी रेस्ट में आ गया, बॉडी रुक गया वहाँ पे। ये समझ में आया, दोनों के बीच का डिफरेंस समझ में आया। अब इसका ग्राफ बनाओ, यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, टाइम जब स्टार्ट नहीं हुआ था तो वो आठ मीटर पे था, यानी वो ऑब्जेक्ट यहाँ था। टाइम अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, यानी ये टाइम जीरो है मेरा, तो वो ऑब्जेक्ट कहाँ पे था, आठ मीटर पे। क्लियर। अब देखना एक सेकेंड बाद, एक सेकेंड बाद वो छः मीटर पे आ गया, यानी एक सेकेंड बाद यहाँ है एक आपका और ये आ गया ऑब्जेक्ट यहाँ पे, दिख रहा है। एक सेकेंड पे वो देखो ध्यान से, एक सेकेंड पे वो छः मीटर पे आ गया, ठीक। अगला सेकेंड, दूसरे सेकेंड पे वो चार मीटर पे आ गया है, ये रहा चार मीटर, दूसरा सेकेंड में वो चार मीटर पे आ गया, ठीक। ये है तीसरा सेकेंड पे वो दो मीटर पे आ गया, ये रहा दो, ये रहा। अब इसको मिलाओ, ऐसा ग्राफ आ रहा है नीचे आता हुआ, ये नीचे आता हुआ ग्राफ दिख रहा है आपको। अब सोचो ऐसा कैसे हुआ होगा, ऐसा कैसे हुआ होगा, चेक करो, देखना। ये आपका ओरिजिन है, ठीक। ऑब्जेक्ट जब मेरा टाइम स्टार्ट नहीं हुआ था तो ऑब्जेक्ट कहाँ पे था, एट मीटर पे था। मान लो यहाँ पे ये एट मीटर है, ऑब्जेक्ट एट मीटर पे था जब वो टाइम स्टार्ट नहीं हुआ था। ये ओरिजिन है, ओरिजिन को फिक्स करना जरूरी है, ठीक है। अब देखो जैसे जैसे टाइम बढ़ा वो ऑब्जेक्ट यहाँ पे आ गया। मैंने क्या बताया था, displacement क्या होता है, ओरिजिन से लेकर यहाँ तक मिनिमम डिस्टेंस, जो अभी जहाँ पे है उसके बीच का डिस्टेंस, मिनिमम डिस्टेंस ओरिजिन से, इसी को displacement कहते हैं। यानी वो 8 मीटर पे था पहले जब टाइम स्टार्ट नहीं हुआ था, टाइम स्टार्ट हुआ वो ऑब्जेक्ट 6 मीटर पे आ गया, यानी ये डिस्टेंस की बात हो रही है, इसका डिस्टेंस है 6 मीटर, ठीक है। फिर से देखो अगले सेकंड में वो 4 मीटर पे आ गया, यानी ऑब्जेक्ट देखो यहाँ से ऐसे चलता हुआ आ रहा है, यानी ये हो क्या रहा है, वो ओरिजिन के तरफ आ रहा है। देखो 2 पे 3 सेकेंड पे कहाँ पे आ गया, 2 मीटर पे आ गया। अगले सेकंड में हो सकता है वो 0 पे आ जाए, लेकिन ऐसा वहाँ बोला नहीं है तो हम लोग यहाँ बनाएंगे नहीं, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या हुआ, वह ओरिजिन के तरफ आ रहा है। लेकिन एक और बात है यहाँ पे, यहाँ पे स्ट्रेट लाइन आया, ठीक है। स्ट्रेट लाइन आने का मतलब है कि वो जो आ रहा था ना उसके बीच का गैप सेम है। चेक करो, गैप इनके बीच का सेम होने का मतलब है वह वेलोसिटी उसका कांस्टेंट हो गया, यानी वो 2 मीटर पर सेकेंड के रफ्तार से चल रहा है, स्पीड है उसका 2 मीटर पर सेकेंड। देखो यहाँ पे था, अगले सेकेंड में वो 6 मीटर पे आ गया, यानी 2 मीटर चला, यानी एक सेकेंड में वो 2 मीटर चला, तो उसका वेलोसिटी या स्पीड कितना हो गया, 2 मीटर पर सेकेंड। क्लियर हुआ बात। फिर वापस आया, इधर आया, इधर आया, वह 2 2 मीटर का गैप है और एक एक सेकेंड का गैप है। तो आप देखो कि यूनिफॉर्म वेलोसिटी है कि नहीं है। ये स्ट्रेट लाइन आ रहा है, इसका मतलब है ऑब्जेक्ट ओरिजिन के तरफ आ रहा है विथ कांस्टेंट वेलोसिटी या स्पीड। समझ में आ गया। अब ये नीचे आने का मतलब है वेलोसिटी को आप निगेटिव ले लो। वेलोसिटी का जब बात करोगे आप, वेलोसिटी का जब आप बात करोगे तो निगेटिव में दिखा दो, क्यों? क्योंकि ओरिजिन की तरफ आ रहा है, वेलोसिटी उसका निगेटिव है। खैर ये सब बात हम लोग बाद में सीखेंगे, पहले समझ लो ये यहाँ पे हो क्या रहा था और ये ग्राफ क्यों ऐसा आ रहा है। ओरिजिन के तरफ ऑब्जेक्ट आ रहा है विथ कांस्टेंट स्पीड, स्पीड उसका चेंज नहीं हो रहा है, 2 मीटर पर सेकंड हर जगह पे है। कांस्टेंट वेलोसिटी या कांस्टेंट स्पीड के तरफ वो आ रहा है, स्ट्रेट ये दिखा रहा है, ठीक। और ये ऊपर से नीचे की तरफ आने का मतलब है, देखो यहाँ से टाइम बढ़ रहा है और उसका ये जो डिस्टेंस है वो कम होते जा रहा है, देख रहे हो, ये जो डिस्टेंस है वो कम होते जा रहा है टाइम के अनुसार, यानी वो ओरिजिन के तरफ आ रहा है। अब ये बच्चा समझता है कि ऑब्जेक्ट तो ऐसे जा रहा है, ऑब्जेक्ट इधर जा रहा है, इधर नहीं जा रहा है, वो ऑब्जेक्ट displacement करके पीछे वापस आ रहा है। 8 मीटर पे पहले था, अब वो पीछे वापस आ रहा है, इसका ये मतलब हुआ। ये ग्राफ का मतलब है वो ओरिजिन पे आ रहा है। कई बच्चा यहाँ पे क्वेश्चन करता है सर ओरिजिन पे आ रहा है तो वो ऐसे आना चाहिए ना, ये ओरिजिन है, ऐसे आना चाहिए था, ठीक है, या ओरिजिन के तरफ तो नहीं आ रहा है, ये तो उधर जा रहा है। बाबू ये ओरिजिन अलग है, ये अलग है। ये ओरिजिन है कि यहाँ से वो चलना शुरू किया था, ठीक है, और इसी पॉइंट पे वो वापस आ रहा है, ये ओरिजिन अलग है। अब इसको यहाँ पे कंपेयर मत करना, ये ओरिजिन दूसरा होता है, ये ग्राफ का ओरिजिन है, ठीक है। यहाँ से ऑब्जेक्ट चल रहा है और वो ओरिजिन के तरफ आ रहा है, ध्यान से देखो यहाँ पे ये ओरिजिन है इसका, ये वापस आ गया ओरिजिन, इसका displacement जीरो हो गया। समझ में आ रहा है? ध्यान से समझना इस चीज़ को। अब देखो हम लोग अभी तक क्या क्या सीखे हैं। यहाँ ओरिजिन से अगर ये स्ट्रेट लाइन ऐसे आ रहा है, ठीक है, इसका मतलब है कि वो ओरिजिन से दूर जा रहा है विथ कांस्टेंट वेलोसिटी, वेलोसिटी उसका चेंज नहीं हो रहा है, ठीक। अच्छा, एक ऐसे ग्राफ आ रहा है, इसका क्या मीनिंग है? इसका मीनिंग है कि ऑब्जेक्ट जो है वो जब टाइम स्टार्ट हुआ मेरा तो फाइव मीटर पे था और उसका displacement नहीं हो रहा है, यानी बॉडी रेस्ट में, ठीक है। ध्यान से देखो ये position time graph है, ठीक है, ये position time graph है, इसको हम लोग एक्स टी ग्राफ भी कहते हैं, एक्स टी ग्राफ, ठीक है। ये इसको हम लोग एक्स बोलते हैं, ठीक है, ये एक्स एक्सिस नहीं है, ये एक्स है, displacement को हम लोग एक्स बोलते हैं, और ये टाइम है, इसको हम लोग टी बोलते हैं, ठीक है। तो ये एक्स टी ग्राफ है, displacement time graph है। अब इसको ध्यान से समझ लो कि displacement time graph में जब कोई graph parallel to the time axis आ जाए, इसका मीनिंग ये है कि वो ऑब्जेक्ट रेस्ट में है। अब यहीं पे ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ होता तो कहानी कुछ और होता, लेकिन यहाँ पे displacement time graph है। तो आप समझो इस चीज़ को कि displacement उसका चेंज नहीं हो रहा है, यानी यहाँ पे जो कुछ भी होगा, वेलोसिटी हो या displacement हो या एक्सेलरेशन हो, कुछ भी हो, वो चीज़ चेंज ही नहीं हो रहा है इसके अनुसार। इसका ये मीनिंग है। टाइम बढ़ता जा रहा है, यहाँ पे वो एक्स एक्सिस मेरा बढ़ता जा रहा है, वाई एक्सिस बढ़ ही नहीं रहा, यानी ये, ये वाला हाइट नहीं हो रहा है, इसका मतलब है इसमें कोई चेंजेस नहीं आ रहा। इसको ऐसे समझो, ठीक है। अब यहाँ पे है क्या, एक्स एक्सिस पे टाइम है, वाई एक्सिस पे मेरा displacement है, इसको हम लोग एक्स और टी, एक्स टी ग्राफ कहते हैं, ठीक। तो एक्स टी ग्राफ में जब वो parallel to the time axis आ जा रहा है, इसका मीनिंग है कि बॉडी जो है वो रेस्ट में है, पोजीशन चेंज नहीं कर रहा। इसका मीनिंग है कि ऑब्जेक्ट जो है वो ओरिजिन से इस तरफ जा रहा, ठीक है, विथ कांस्टेंट वेलोसिटी, ठीक है। अच्छा, एक और ग्राफ हम लोगों ने देखा ऐसे वाला, ये ऐसे था और ऐसे चला गया। इसका क्या मीनिंग है कि ऑब्जेक्ट जब मेरा टाइम स्टार्ट हुआ तो ऑब्जेक्ट चलना शुरू किया, वो कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा है और कुछ देर बाद एक समय पे वो रेस्ट में हो गया, यानी वो रुक गया, फिर आगे नहीं बढ़ रहा, ठीक। अच्छा, और क्या हम लोगों ने देखा, इस टाइप का ग्राफ ऐसे नीचे की तरफ आ रहा है, ये ग्राफ ऐसे नीचे की तरफ आ रहा है। देखो टाइम जैसे जैसे बढ़ रहा है ये मेरा ये कम होते जा रहा है, इसका हाइट कम होते जा रहा है। ये वाले ग्राफ का चेक करो ध्यान से, ठीक है। ये वाला ग्राफ जो है आपका ये क्या दिखा रहा है कि जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है, देखो टाइम जैसे जैसे बढ़ रहा है इसका ये हाइट कम होते जा रहा है। अब ये हाइट कम होने का मतलब है कि वो ऑब्जेक्ट जो है वो ओरिजिन के तरफ आ रहा है, यहाँ से ओरिजिन के तरफ आ रहा है। ये चीज़ समझ में आ गया। अब इसको देखो, यहाँ पे मैंने क्या किया है, ये वाई एक्सिस का पॉजिटिव वाला पार्ट था, इसको निगेटिव वाले पार्ट को भी बनाया है। क्यों? क्योंकि displacement निगेटिव में भी हो रहा है, ठीक है। अब ध्यान से समझना है इसमें हो क्या रहा है। वन पे वो माइनस टू है, यानी वो ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, टू पे माइनस थ्री पे है, यहाँ पे है, थ्री पे माइनस फोर है, ठीक है, यहाँ पे है, और फोर पे माइनस फाइव है, ठीक। कैसा आ रहा है ग्राफ मेरा? ऐसा नीचे की तरफ स्ट्रेट लाइन में आ रहा है, ठीक। इससे पहले जो था आपका इस तरह से आ रहा था, ठीक, इसमें ऐसे आ रहा है। अब बताओ दोनों में डिफरेंस क्या है, एक्चुअल में डिफरेंस क्या है वो समझो। देखो यहाँ पे ओरिजिन है, इसको हम लोग ओरिजिन बोल लिए, कोई भी ये पॉइंट हो सकता है, या आप अपने अनुसार सेट कर सकते हो, जहाँ से ऑब्जेक्ट चलना शुरू कर रहा है उसको आप ओरिजिन बोल सकते हो, ठीक है। यहाँ पे है, हम लोग ओरिजिन सेट कर लिए, ठीक है। कोई भी ये हो सकता है ओरिजिन, आपको अपने अनुसार ओरिजिन सेट कर लेना है कि यहाँ मेरा ओरिजिनल पोजीशन है, यहीं से मेरा सारा calculation शुरू होगा, ठीक है। तो मान लो यहाँ पे ओरिजिन सेट कर लिया। अब इसमें क्या हो रहा था, ऑब्जेक्ट इस तरफ जा रहा था, राइट साइड जा रहा था, राइट साइड में displacement कर रहा था, यानी आप इसको पॉजिटिव ले रहे थे, यहाँ पे पॉजिटिव आ रहा था टू थ्री फोर फाइव, तो ग्राफ आपका ऊपर की तरफ आया ऐसे, ये दोनों पॉजिटिव होता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट है ये, ठीक है ना, फोर्थ क्वाड्रेंट होता है ना वन टू थ्री फोर, तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में ग्राफ मेरा आया। कब? जब वो ओरिजिन से राइट साइड की तरफ यानी पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहा है, इसको पॉजिटिव डायरेक्शन कहते हैं, ठीक है, राइट साइड में। अब वो ऐसा ग्राफ आ रहा था। अब वो ऑब्जेक्ट क्या कर रहा है, यहाँ से इस तरफ चल रहा है लेफ्ट साइड में, ठीक है ना, लेफ्ट साइड में चल रहा है। अब लेफ्ट साइड में हम लोग हमेशा निगेटिव लेते हैं, क्योंकि ओरिजिन आपका ये है, अगर आप इस तरफ पॉजिटिव ले रहे हो तो इसके अपोजिट में आपको निगेटिव लेना पड़ेगा, ठीक। यही फर्क होता है displacement और डिस्टेंस में। डिस्टेंस वह सेम कवर कर रहा है दो तीन चार पाँच, लेकिन displacement जब हम लोग बात करेंगे, displacement का जब यहाँ पे जिक्र होगा तो आप कहोगे कि ये ओरिजिन से अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, इसीलिए displacement उसका निगेटिव में है।
ठीक, डिस्टेंस कोई निगेटिव पॉजिटिव नहीं होता है, वो डिस्टेंस कवर कर रहा है, लेकिन displacement उसका निगेटिव में हो रहा है, यानी वो ओरिजिन से अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, लेफ्ट डायरेक्शन में जा रहा है, क्योंकि हम लोग राइट को पॉजिटिव मान चुके हैं पहले। ठीक है, ये आप अपने अनुसार सेट कर लेना पहले से। ठीक, इसलिए ग्राफ ऐसा आ रहा है, नीचे की तरफ आ रहा है। ये नीचे की तरफ जाना क्या बता रहा है, ये ग्राफ स्ट्रेट लाइन नीचे की तरफ जाना क्या बता रहा है कि ऑब्जेक्ट जो है ओरिजिन से लेफ्ट साइड की तरफ जा रहा है विथ कांस्टेंट वेलोसिटी। ठीक, ये ग्राफ ऐसा टेढ़ा नहीं आ रहा है, उस तरफ नहीं जा रहा है, इस तरफ नहीं आ रहा है, बिल्कुल स्ट्रेट आ रहा है। इसका मतलब यह है वो अपोजिट डायरेक्शन में तो जा रहा है लेकिन विथ कांस्टेंट वेलोसिटी, वेलोसिटी उसका चेंज नहीं हो रहा है, यानी वो यूनिफॉर्म मोशन में जा रहा है लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है। ये वाला इसमें क्या था कि वो राइट साइड की तरफ पॉजिटिव डायरेक्शन की तरफ जा रहा था विथ कांस्टेंट वेलोसिटी। समझ में आया दोनों में अंतर क्या है? अब देखो ऊपर वाले में एक बार देखना ध्यान से, ऊपर वाले में ऐसा एक ग्राफ आया था ना, ठीक। अब बताओ इसमें अगर ऐसा ड्रॉ करें तो उसका मीनिंग क्या होगा? ऐसा, इसको चलो टच करा देते हैं, ये ऐसे टच हो गया, ये यहाँ से ऐसे टच हो गया। अब बताओ इन दोनों में, ए वाले में और बी वाले में क्या डिफरेंस है, क्या हुआ होगा जिसके वजह से ऐसा ग्राफ आ रहा है? ध्यान से समझो। इससे पीछे जब मैंने आपको ये बताया था तो उसमें क्या बताया था कि जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है वैसे वैसे इसका displacement कम हो रहा है। देखो ये हाइट कम हो रहा है, हाइट कम होने का मतलब है वो जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है वो ओरिजिन के तरफ आ रहा है। ठीक, अब इसका क्या मीनिंग है, ध्यान से समझो। इस वाले में वो राइट साइड से इस तरफ से पॉजिटिव डायरेक्शन से ओरिजिन की तरफ आ रहा था, यहाँ पे ऐसे। ठीक, इसका क्या मीनिंग होगा सोचो अब। इसका मीनिंग ये है कि जैसे जैसे टाइम मेरा बढ़ रहा है, देखो यहाँ से टाइम मेरा ऐसे बढ़ रहा है और ये मेरा हाइट कम होते जा रहा है, टाइम के अनुसार हाइट कम हो रहा है लेकिन निगेटिव डायरेक्शन, यानी ऑब्जेक्ट कहाँ जा रहा है, ओरिजिन की तरफ जा रहा है, लेकिन किधर से, इस तरफ से, इस तरफ से निगेटिव डायरेक्शन की तरफ से वह यहाँ पे ओरिजिन की तरफ आ रहा है। क्लियर हुआ बात? ठीक है, अगर वो इस तरफ से आता तो ऐसा ग्राफ होता। ठीक है, वो राइट साइड से पॉजिटिव डायरेक्शन से कहाँ पे आ रहा है, बोलो ओरिजिन की तरफ आ रहा है। लेकिन जब वो लेफ्ट साइड की तरफ आएगा तो हम ये ग्राफ तो नहीं दिखा सकते हैं, क्योंकि फिर तो डिफरेंस कैसे करोगे कि राइट से आ रहा है कि लेफ्ट से आ रहा है। ठीक, ये सेम ग्राफ हम लोग इसमें वाले में नहीं दिखा सकते हैं। ठीक है, तो इसके लिए कुछ और सोचना होगा। तो यहाँ लेफ्ट साइड से जब वो आ रहा है ओरिजिन की तरफ तो उसका ग्राफ ऐसा आएगा निगेटिव की तरफ से। ठीक है, ऐसे। ठीक है, चेक करो कि हाइट कम हो रहा है, यानी वो ओरिजिन की तरफ आ रहा है। इस पॉइंट पे, इस समय पे वो ओरिजिन पे आ गया है, पहुंच गया है। यहाँ पे ये थ्री सेकेंड पे ओरिजिन पे आके पहुंच गया है। ठीक है, दोनों में अंतर समझ में आ रहा है। चलो, और हम लोग ग्राफ पढ़े थे इसमें, सोचो वहाँ पे ऐसे था, यहाँ पे ऐसे हो जाए तो क्या होगा। जब मेरा टाइम स्टार्ट हुआ तब देखे कि वो फोर मीटर पे था और वो वहीं पे है अभी भी, इस वाले केस में, ए वाले में। यहाँ पे वो बी, यहाँ ये जो बी था वो ओरिजिन से इस तरफ था और जब टाइम स्टार्ट हुआ अभी भी वहीं पे वो रुका हुआ है। दोनों में अंतर समझ में आ रहा है? अच्छा ठीक। अब सोचो ऐसे, अब मान लो यहाँ पे ये ऐसे था, ऐसे हो गया, यहाँ पे ये ऐसे था, ऐसे हो गया। अब दोनों में डिफरेंस बताओ। यहाँ पे जैसे जैसे टाइम चल रहा है वो रुका हुआ था, ऑब्जेक्ट यहाँ पे रुका हुआ था, टाइम जैसे स्टार्ट हुआ रुका हुआ है, रुका हुआ है, रुका हुआ है। यहाँ पे आने के बाद इस टाइम पे वो बढ़ना शुरू हो गया। अब ये हुआ क्या होगा, यहाँ से यहाँ तक था टाइम मेरा जब स्टार्ट हुआ तो ऑब्जेक्ट यहाँ पे था, ठीक। अब जैसे टाइम ये क्रॉस किया ये ऑब्जेक्ट इस तरफ बढ़ने लगा, ठीक है, ओरिजिन से राइट साइड की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। देखो इसलिए ये ग्राफ ऐसे आ रहा है। अगर इसी को यहाँ से मोड़ देते ना, नीचे की तरफ मोड़ देते तो वो इधर आना शुरू हो जाता, ऑब्जेक्ट ओरिजिन की तरफ आना शुरू हो जाता। लेकिन यहाँ पे ये ऊपर जा रहा है, यानी वो ओरिजिन से राइट साइड की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया, उस तरफ जा रहा है, ठीक। इसमें क्या हो रहा है सोचो, जब मेरा टाइम स्टार्ट हुआ तो ऑब्जेक्ट माइनस फोर पे था, यानी यहाँ पे कहीं पे रुका हुआ था लेफ्ट साइड में, ओरिजिन से लेफ्ट साइड में, ठीक। अब यहाँ पे जब टाइम ये क्रॉस हुआ, फोर सेकेंड जैसे ही आया, वो ऑब्जेक्ट बढ़ना शुरू हो गया, ठीक है, बढ़ना शुरू हो गया, यानी ये इस तरफ बढ़ना शुरू हो गया, ठीक, ये लेफ्ट साइड की तरफ इस तरफ बढ़ना शुरू हो गया, ठीक है, निगेटिव डायरेक्शन में। अब ये दोनों में अंतर समझ में आ रहा है। अच्छा, मान लो ये ऐसे हो जाता तो ये बार ऐसे था और इसके बाद ऐसे होना शुरू हो जाता तो क्या होता, ये इस तरफ आना शुरू हो जाता, यानी ओरिजिन की तरफ आना शुरू हो जाता। ओरिजिन से इसका डिस्टेंस कम हो रहा है, देखो ओरिजिन से ये वाला जो डिस्टेंस था वो कम होते जा रहा है, यानी ओरिजिन की तरफ आ रहा है। यहाँ पे डिस्टेंस बढ़ता जा रहा था, देखो इस तरफ अगर आएगा ऑब्जेक्ट, अगर ऐसे रहता, ये ग्राफ ऐसे रहता, यानी ये डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है, ये वाला डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है, देखो। तो इसका ये मतलब है कि ऑब्जेक्ट जो है इस वाले केस में ओरिजिन से लेफ्ट डायरेक्शन में दूर जा रहा है। इसका मतलब है राइट साइड में वो दूर जा रहा है, उस तरफ जा रहा है, और ये अपोजिट डायरेक्शन में बढ़ रहा है। लेकिन इसका क्या मीनिंग है, ये लेफ्ट साइड से इस तरफ से ओरिजिन की तरफ जा रहा है। एकदम क्लियर हो गया अच्छे से। चलो अब ये बात हुआ displacement का। अब बात करते हैं थोड़ा सा वेलोसिटी का। यहाँ पे देखो एक पे टू है, यानी एक सेकेंड पे वो कहाँ पे है, दो मीटर पे है, ठीक। दो सेकेंड पे चार पे है, यहाँ पे है। तीसरा सेकेंड पे वो छः मीटर पे है, ठीक है, यहाँ पे है। चौथा सेकेंड पे वो आठ मीटर पे है, चलो यहाँ पे है, ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन आएगा ऐसे।
ठीक है, ये स्ट्रेट लाइन आएगा। अब हम लोग ज़रा चेक करते हैं इसका वेलोसिटी कितना है, वो भी ग्राफ से, ठीक है, ग्राफ से चेक करते हैं कि इसका वेलोसिटी कितना है। देखो दूसरा सेकंड पे वो कहाँ पे था, चार मीटर पे था, ठीक है। इसको हम लोग क्या कर रहे हैं, एक ट्रायंगल के फॉर्म दे रहे हैं, ट्रायंगल बना रहे हैं, इस पे देखना ध्यान से जरा, ठीक है। ये ट्रायंगल बना रहे हैं, ट्रायंगल दिख रहा है ओ ए और ये बी मान लो, ओ ए बी, एक ट्रायंगल दिख रहा है, ठीक। अब जरा सोचो displacement बाय टाइम, क्या मैंने बताया आपको, displacement बाय टाइम क्या होता है बोलो, वेलोसिटी होता है, इसमें कोई किसी को प्रॉब्लम नहीं है। Displacement बाय टाइम क्या होता है, वेलोसिटी होता है, यानी कितना displacement कर रहा है वो पर सेकेंड में, इसी को वेलोसिटी कहते हैं। किसी का वेलोसिटी फाइव मीटर पर सेकेंड, यानी वो फाइव मीटर जा रहा है एक सेकेंड में, ठीक। चलो अब बात करते हैं यहाँ पे ये वाला हाइट आपको क्या दिखा रहा है, जरा सोचो। ये जो हाइट है ए बी, ये हाइट आपको क्या दिखा रहा है, displacement दिखा रहा है, टाइम तो नहीं दिखा रहा। ये वाला हाइट ये फोर मीटर है, देखो ये फोर मीटर है, फोर मीटर है, दूसरा सेकंड पे वो फोर मीटर पे था, तो ये फोर मीटर आपको displacement दिखा रहा है, ना कि टाइम दिखा रहा है। ये वाला हाइट, ये हाइट displacement दिखा रहा है, क्योंकि ये हमारा कौन सा एक्सिस है, ये displacement वाला एक्सिस है, ठीक है। ये वाला हाइट हमको displacement बता रहा है और ये टाइम बता रहा है, ठीक। तो ये हाइट हमें displacement दे रहा है, ये क्या दे रहा है बताओ, ये वाला टाइम दे रहा है, ठीक। अब हम लोग इसको डिवाइड करते हैं, देखो A B divided by O B, ये ए बी क्या है भाई, displacement, ओ बी क्या है, ये है टाइम इसका, ठीक। ए बी कितना है बोलो, फोर है, ओ बी कितना है, टू है, यानी two by four, two metre per second. देखो वेलोसिटी आ गया ना, हर एक सेकेंड में वो दो मीटर पे जा रहा है, देखो दो दो मीटर वो कवर कर रहा है हर एक सेकेंड पे, एक एक सेकेंड पे वो दो दो मीटर कवर कर रहा है। तो आप ग्राफ से भी पता कर सकते हो कि उसका वेलोसिटी कितना है, ठीक है। क्या कैसे पता चला, ये वाला हाइट डिवाइडेड बाई ये हाइट, displacement बाई टाइम, क्योंकि ये टाइम है आपका, ठीक। इसमें हम आगे बढ़ते जाएंगे टाइम बढ़ता जाएगा, ऊपर बढ़ते जाएंगे displacement बढ़ता जाएगा, यानी ये हाइट जो हमें है बता रहा displacement और ये वाला बेस जो है ये बता रहा है टाइम, ठीक। यहाँ पे आप क्या किए हो, A B by O B किए हो। अगर हम इसको एंगल बोल दें, ये वाला एंगल थीटा बोल दें, तो ज़रा देखो ये हमारा टेन थीटा होगा कि नहीं होगा। टेन थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, Perpendicular by base, perpendicular by base tan theta होता है। तो tan theta equal to P by B, P by B perpendicular by base, A B बटा ओ बी। ए बी क्या है, ए बी क्या है displacement, ओ बी क्या है टाइम। यानी अगर हम tan थीटा कैलकुलेट कर ले किसी ग्राफ पे तो वो हमें क्या बता देगा, वेलोसिटी बता देगा। कौन से, कौन से ग्राफ में, displacement और टाइम ग्राफ में, दूसरे में नहीं। displacement और टाइम ग्राफ में अगर हम लोग tan थीटा कैलकुलेट करते हैं तो tan थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस। परपेंडिकुलर हमें ये क्या दिखा रहा है, displacement, और बेस क्या दिखा रहा है, ये बेस जो है वो क्या दिखाएगा आपको, टाइम दिखाएगा। यानी अगर tan थीटा आप अगर यहीं पे कहीं पे भी कवर करके यहाँ पे कैसा भी ग्राफ हो उससे मतलब नहीं है, अगर आप किसी भी हाल में tan थीटा कैलकुलेट कर लेते हो तो वो आपको वेलोसिटी बता देगा। क्यों, समझ में आ रहा है यहाँ से, tan theta displacement by time, ठीक, tan थीटा। इसी को हम लोग स्लोप कहते हैं, स्लोप कहते हैं कि आपने स्लोप कैलकुलेट कर लिया। क्या कैलकुलेट कर लिया, स्लोप। स्लोप हमें tan थीटा बताता है, tan थीटा हमें स्लोप बताता है, और स्लोप से हम लोग वेलोसिटी निकाल सकते हैं। क्यों, क्योंकि tan थीटा से वेलोसिटी निकाल सकते हैं। ध्यान से समझो, tan थीटा से आप लोग वेलोसिटी कैलकुलेट कर लिए, tan थीटा हमें स्लोप बताता है, यानी स्लोप को देखकर आप वेलोसिटी बता सकते हो। समझ में आ रहा है? नहीं समझ में आ रहा है तो थोड़ा सा एग्जाम्पल देखोगे तब समझ में आएगा। यहाँ पे देखो हम लोग स्लोप कैलकुलेट कर रहे हैं, यानी tan थीटा कैलकुलेट कर रहे हैं। कितना, four by two, four by two यानी टू मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अगर यही यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं तो ये वाला ट्रायंगल आता, ठीक है, क्या आता बोलो, सिक्स बाई थ्री कितना आएगा, टू मीटर पर सेकेंड। यानी यहाँ पे स्लोप जो आएगा कहीं पे भी कोई भी पॉइंट पे स्लोप जो आएगा इस ग्राफ के लिए वो तो सेम आएगा। स्लोप हम कहेंगे ना कि कांस्टेंट है। ध्यान से समझो, स्लोप अगर आप किसी पॉइंट पे निकाल के चेक करो आप, ठीक है, ऐसे ही बढ़ाते जाओ इसको, पूरा ये ऐसे ग्राफ लंबा सा आएगा। कहीं पे भी एक पॉइंट ले लो और चेक करो कि स्लोप मेरा टू मीटर पर सेकेंड ही आएगा। यानी जब भी स्ट्रेट लाइन हो, ये वाला स्ट्रेट लाइन हो, तो स्लोप कांस्टेंट हो जाएगा, tan थीटा का वैल्यू कांस्टेंट हो जाएगा, tan थीटा का वैल्यू यानी स्लोप कांस्टेंट हो जाएगा। और tan थीटा हमें क्या बताता है, वेलोसिटी बताता है, यानी वेलोसिटी कांस्टेंट हो जाएगा। समझ में आ रहा है, वेलोसिटी कांस्टेंट हमको देखने को मिल रहा है, tan थीटा स्लोप कांस्टेंट देखने को मिल रहा है। समझ में आ गया। अब इसका ग्राफ बनाकर देखो, displacement वन पे टू है, ठीक है, टू पे फोर हो गया, चलो फोर हो गया, थ्री पे एट हो गया, थ्री पे ये रहा एट। गौर करना इसमें हो क्या रहा है। फोर पे नाइन हो गया, फोर पे ये नाइन हो गया, ठीक। अब इसको ज्वाइन करो जरा सा, ये आया इसका, ये आया इसका, ये आया इसका और ये आया इसका। देखो मैंने आपको पहले ही बताया है ये क्या हो रहा है, इसमें गैप कांस्टेंट नहीं है, गैप अलग-अलग है इसमें, इसमें टू का गैप है, इसमें फोर का, इसमें वन का, ठीक है। तो ग्राफ स्ट्रेट लाइन नहीं आएगा। लेकिन ज़रा हम लोग इसको स्लोप को चेक करते हैं, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया स्लोप क्या होता है, तो स्लोप को चेक करो। यहाँ पे इस ट्रायंगल की बात करें तो अगर इसका स्लोप निकालोगे तो परपेंडिकुलर बाई बेस यानी टू बाई वन, टू आ रहा है, टू मीटर पर सेकेंड। देखो ध्यान से, यहाँ पे ये यहाँ पॉइंट की बात कर रहे हैं, ये वाला पॉइंट की बात कर रहे हैं। ऊपर में कितना है टू और ये कितना है वन, टू बाई वन यानी टू मीटर पर सेकेंड। चलो ये स्लोप हो गया। इसका चेक करो, यहाँ पे टू से जब वो फोर गया होगा, स्लोप वन है, ये स्लोप टू को चेक करो, ठीक है। यहाँ पे देखो ये वाला ट्रायंगल फॉर्म होगा, ये वाला ऐसे, ठीक। ये हाइट क्या है, फोर है, फोर और टाइम कितना लगा है, टू लगा है, टू मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब चेक करो यहाँ से, अगला सेकेंड में क्या हो गया, ये हो गया। अब इसका स्लोप चेक करो, स्लोप थर्ड, ये क्या हो गया, इसका ये हाइट कितना होगा, eight by three, eight by three क्या हो जाएगा, टू पॉइंट समथिंग आ गया, टू पॉइंट से ज़्यादा आ गया। अब ये समझ में आ रहा है आपको ये हो क्या रहा है, टू पॉइंट से ज़्यादा आएगा कि नहीं आएगा इसमें, यानी ये पहले टू था, टू था, अब इससे ज़्यादा हो गया। अब देखो ज़्यादा आने का मतलब ये है कि इसका स्लोप भी बढ़ गया। स्लोप क्या होता है, ढलान ऐसे बढ़ गया कि नहीं बढ़ गया, देखो स्लोप ऐसे था, ऐसे हो गया, स्लोप बढ़ गया, ऐसे ढलान बढ़ गया इसका, ठीक है। स्लोप बढ़ने का मतलब समझ में आया। अब स्लोप बढ़ा है इसका मतलब ज़रूर है कि यहाँ पे क्या हुआ है, वेलोसिटी बढ़ा है, टू पॉइंट से ज़्यादा हो गया, ठीक है। कई बच्चों को समझ में नहीं आ रहा, वो देखो टू पॉइंट सिक्स, ठीक है, टू पॉइंट सिक्स आ गया, पहले टू था, टू था, अब टू पॉइंट सिक्स आ गया। अब देखो टू पॉइंट सिक्स के आने के वजह से ये ऐसे था, यहाँ पे इसको नोट करना, यहाँ, यहाँ ये ऐसे था और ये ऐसे हो गया, देख रहे हो, ये स्लोप ऐसे बढ़ गया, ऐसे स्लोप बढ़ गया। तो अगर स्लोप बढ़ रहा है तो आप कह सकते हो ना कि वेलोसिटी बढ़ा होगा, वेलोसिटी बढ़ा होगा तभी तो स्लोप ऐसे आया है ऊपर की तरफ, ठीक। ये चीज़ समझो ध्यान से। अब यही स्लोप है, यही टेन थीटा है, ठीक है। टेन थीटा बोलो या स्लोप बोलो, बात वही है। तो स्लोप बढ़ा इसका मतलब वेलोसिटी बढ़ा होगा, स्लोप घटा यानी वेलोसिटी घटा होगा। अगर मान लो यहाँ से अगला सेकंड में वो नाइन से नीचे आ जाता तो स्लोप नीचे की तरफ आ जाता, ठीक है, तो स्लोप घटा। अगर मान लो वो ऐसे हो जाता, ये ऐसे हो जाता तो क्या होता, स्लोप कुछ नहीं है, स्लोप जीरो हो गया, यानी वेलोसिटी जीरो, जीरो हो गया। वेलोसिटी जीरो होने का क्या मतलब है, वो बॉडी जो है वो रुक गया, रेस्ट में हो गया, ठीक है। देखो इस चीज़ को चेक करो, मैंने आपको क्या बताया था पहले कि टाइम एक्सिस के, टाइम एक्सिस के पैरेलल अगर हो गया कोई ग्राफ displacement time graph में ऐसे, तो मैंने बताया था कि वो बॉडी रेस्ट में हो जाएगा, ठीक है। जरा स्लोप लगा के चेक करो, स्लोप लगा के चेक करो कि क्या हुआ होगा यहाँ पे, स्लोप यहाँ पे कितना होगा, स्लोप का यहाँ पे जिक्र करो जरा सा। देखो स्लोप क्या था भाई, ये, ये हाइट, ठीक। अब ये देखो यहाँ पे ये तो कांस्टेंट हो गया, परपेंडिकुलर तो कुछ है नहीं यहाँ पे, परपेंडिकुलर यानी ऐसा होना चाहिए था, ऐसा ये वाला हाइट आना चाहिए था, ये हाइट तो आया ही नहीं, यानी परपेंडिकुलर तो जीरो हो गया। बेस है लेकिन परपेंडिकुलर नहीं है, तो आप क्या कहोगे कि टेन थीटा हम यहाँ पे कैलकुलेट नहीं कर सकते, टेन थीटा का वैल्यू जीरो है, टेन थीटा का वैल्यू जीरो है यानी स्लोप जीरो है, स्लोप जीरो है यानी वेलोसिटी जीरो है, क्योंकि स्लोप आपको वेलोसिटी बताता है। स्लोप बढ़ा वेलोसिटी बढ़ा, स्लोप घटा वेलोसिटी घटा, स्लोप जीरो हो गया वेलोसिटी जीरो हो गया, यानी बॉडी रेस्ट में आ गया, ठीक है। यहाँ पे चेक करो कि यहाँ पे इसका परपेंडिकुलर तो है ही नहीं, अगर ये ऐसे आता, मान लो यही ग्राफ ऊपर की तरफ ऐसे आता, तो ये वाला हाइट तो आया ना, ये हाइट आया यानी परपेंडिकुलर आ गया, लेकिन ये इस चीज़ को अब नीचे कर दो, देखो इसको हम ऐसे नीचे कर देंगे, परपेंडिकुलर खत्म हो गया, परपेंडिकुलर जीरो हो गया, यानी यहाँ पे आप क्या नहीं कैलकुलेट कर पाओगे, टेन थीटा नहीं कैलकुलेट कर पाओगे, यानी स्लोप नहीं है, यहाँ पे स्लोप है ही नहीं, ये स्लोप जीरो हो गया इसका। क्लियर हो गया बात। तो बॉडी रेस्ट में है, इससे भी पता चल रहा है। अच्छा मान लो अब इसको हम लोग बहुत छोटे-छोटे टुकड़ों में बांटते, बहुत छोटा-छोटा इंस्टेंट पे, एक एक सेकेंड पे मान लो बहुत ज़्यादा ज़्यादा इसका वेलोसिटी चेंज हो रहा है, तो ऐसा कुछ आएगा कि नहीं आएगा। देखो ग्राफ, अब यहाँ पे चेक करो कि स्लोप बढ़ रहा है कि घट रहा है, देखना ध्यान से। यहाँ पे स्लोप ऐसे है, यहाँ ऐसे है, ये ऐसे है, ऐसे है, देखो स्लोप बढ़ता जा रहा है ना, यानी displacement time graph में अगर ये ऐसा आ जाए, इसका ये मतलब है कि बॉडी जो है एसेलरेटेड है, यानी वह बॉडी का वेलोसिटी चेंज हो रहा है, वेलोसिटी बढ़ रहा है, स्लोप बढ़ रहा है। स्लोप बढ़ने का मतलब है वेलोसिटी बढ़ रहा है। देखो स्लोप बढ़ रहा है, स्लोप का मतलब क्या होता है, टेन थीटा। टेन थीटा का मतलब क्या होता है, टेंजेंट। तो यहाँ पे आप पॉइंट लो और यहाँ पे ये टेंजेंट ड्रॉ करो, ये टेंजेंट, ये टेंजेंट। टेंजेंट क्या होता है, किसी भी ये देखो यहाँ पे ये है सर्किल, सर्किल का ये पार्ट है, और यहाँ से अगर एक लाइन इसको एक पॉइंट पे टच करते हुए निकल जाए, इसी को टेंजेंट कहा जाता है, टेंजेंट टेन थीटा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो टेंजेंट जो है वो बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है, इसका स्लोप बढ़ रहा है। टेंजेंट ऐसे था, यहाँ ऐसे हो गया, यहाँ ऐसे हो गया, ये बिल्कुल सीधा हो गया, ऐसे हो गया, पूरा पूरा स्लोप बढ़ गया उसका, वेलोसिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गया, समझ में आया? वेलोसिटी बढ़ रहा है क्योंकि स्लोप बढ़ रहा है। स्लोप क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि ये टेन थीटा बढ़ रहा है, टेंजेंट बढ़ रहा है, स्लोप बढ़ रहा है, टेंजेंट बढ़ रहा है, वेलोसिटी बढ़ रहा है। अच्छे से क्लियर हो गया। अब आप ध्यान से सुनना, मान लो ये पेड़ मेरा ओरिजिन है, ठीक है, रियल लाइफ से जोड़ना थोड़ा इसको। मान लो ये पेड़ मेरा ओरिजिन है, यहाँ से हम लोग रेस स्टार्ट कर रहे हैं, रेसिंग करने जा रहे हैं, बहुत सारे दोस्त हैं और वो रेसिंग करने जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से मान लो अगर वो इस तरफ जा रहे हैं तो उनको हम लोग राइट साइड बोलेंगे और उसका डायरेक्शन हम लोग पॉजिटिव लेंगे। इसका इस तरफ अगर जा रहा है, पेड़ के इस तरफ जा रहा है, तो इसको हम लोग लेफ्ट साइड बोलेंगे, ठीक है, और इसका डायरेक्शन हम लोग निगेटिव लेंगे। अगर इस तरफ जाएगा तब, देखो ध्यान से, पेड़ के इस तरफ जाएगा तभी निगेटिव लेंगे। अगर यहाँ से इस तरफ पेड़ की तरफ आ रहा है उसको निगेटिव नहीं बोलना, ठीक है, ध्यान से सुनो, यहाँ से लेफ्ट साइड जाएगा तभी निगेटिव बोलना, और इसके इस तरफ जाएगा तो राइट साइड को पॉजिटिव बोलना, ठीक है। अगर मान लो यहाँ से रेस स्टार्ट हुआ, बहुत सारे बच्चे हैं, वो सारे दौड़ के इस तरफ जा रहे हैं, ठीक है। मान लो उसमें एक बच्चा को हम पकड़ते हैं और उसका ग्राफ ड्रॉ करते हैं, तो मान लो उसका ग्राफ ऐसे आया, इसका मतलब है वो अपना वेलोसिटी बढ़ा रहा है, हर एक सेकेंड पे उसका वेलोसिटी बढ़ रहा है। कैसे पता चला? क्योंकि ये स्लोप बढ़ रहा है, ठीक। अच्छा, ये ऊपर की तरफ क्यों आया, ये ऐसे नीचे की तरफ क्यों नहीं चला गया, इधर क्यों नहीं चला गया, ऐसे क्यों नहीं हो गया, ऐसे क्यों नहीं हो गया? आपके दिमाग में ऐसा ऐसा क्वेश्चन आ रहा होगा। अब देखो, हमारा अगर ये स्ट्रेट लाइन होता, अगर वो वेलोसिटी अपना चेंज नहीं करता तो ये ग्राफ तो सीधा आने वाला था ऐसा, क्योंकि वेलोसिटी चेंज ही नहीं हो रहा है, तो स्लोप कांस्टेंट रहेगा, स्लोप कांस्टेंट रहेगा तो ऐसा आएगा ग्राफ मेरा ऐसा, ठीक, ऐसा स्ट्रेट लाइन आएगा। सोचो एकदम ध्यान से, ये ऐसा स्ट्रेट लाइन आएगा। लेकिन अगर उसका वेलोसिटी बढ़ता जा रहा है, यानी उसका स्लोप बढ़ता जा रहा है, अब स्लोप बढ़ाने का क्या मतलब है, इसको ऐसे करोगे ना, ये लाइन जो ऐसे सीधा आ रहा था उसको ऐसे टेढ़ा करोगे ना, ऐसे मोड़ोगे तभी तो स्लोप बढ़ेगा उसका। अगर इस लाइन को तुम ऐसे कर दोगे तो, तो स्लोप घट गया ना, स्लोप घट गया यानी स्पीड उसका घट गया, वेलोसिटी घट गया। समझो ध्यान से, अगर ये स्ट्रेट लाइन होता है इसका मतलब है वो अपना वेलोसिटी चेंज नहीं कर रहा है। लेकिन अगर वो वेलोसिटी बढ़ाते जा रहा है, राइट साइड की तरफ अपना वेलोसिटी बढ़ाते जा रहा है, तो स्लोप आपको बढ़ाना पड़ेगा। स्लोप बढ़ाना पड़ेगा तो देखो स्लोप बढ़ाने का यही ना तरीका है कि आप इसको ऐसे बनाओगे, ऐसे तो नहीं करोगे ना, ये स्लोप तो नहीं बढ़ रहा है, ऐसे कर देंगे तो स्लोप नहीं बढ़ेगा ना। समझो ध्यान से, ये चीज़ समझ में आ गया। अच्छा ठीक, अब इसका क्या मीनिंग है? पहला वाला, ये पहला था, ये दूसरा। पहले वाले केस में क्या हो रहा था, ये अब बच्चा जो था इधर से इस, इस तरफ जा रहा था, वेलोसिटी बढ़ाते हुए राइट साइड की तरफ जा रहा था। इसका क्या मीनिंग है बताओ? इसमें बच्चा इस तरफ आ रहा है, ओरिजिन की तरफ आ रहा है, ठीक, लेकिन ये स्ट्रेट लाइन क्यों नहीं आ रहा, ऐसा कर्व क्यों हो गया? अगर स्ट्रेट लाइन आता यानी उसका वेलोसिटी चेंज नहीं हो रहा है, इस तरफ आ रहा है, ओरिजिन की तरफ तो आ रहा है, पेड़ की तरफ आ रहा है, लेकिन उसका वेलोसिटी चेंज नहीं करता, तब ये स्ट्रेट लाइन आता, लेकिन वेलोसिटी चेंज हो रहा है, यानी वो अपना वेलोसिटी इस तरफ बढ़ाते या घटाते आ रहा है, किस तरफ, पेड़ की तरफ। लेकिन अब वेलोसिटी बढ़ रहा है कि घट रहा है कैसे पता चलेगा? इस तरफ आ रहा है वेलोसिटी चेंज हो रहा है उसका, इस तरफ आ रहा है वेलोसिटी चेंज हो रहा है उसका, लेकिन बढ़ रहा है वेलोसिटी कि घट रहा है कैसे पता चलेगा? तो ध्यान से देखो, स्लोप बनाएंगे। स्लोप ऐसे था, यहाँ पे ऐसे हुआ, ऐसे हुआ, ऐसे हुआ, ऐसे हुआ। इसका मतलब क्या है, ये स्लोप क्या हो रहा है, शुरू में ऐसे था, ऐसे हो रहा है, स्लोप बढ़ता जा रहा है, स्लोप बढ़ता जा रहा है। ऐसे था, देखो टेंजेंट यहाँ पे ड्रॉ करोगे ऐसे आएगा, ये ऐसे आएगा, ऐसे आएगा, टेंजेंट ड्रॉ कर रहे हैं, स्लोप देखो बढ़ता हुआ आ रहा है। यानी अब एक बात तो फिक्स है कि वो पेड़ की तरफ आ रहा है, यानी उसका displacement घट रहा है, displacement जीरो हो रहा है, ओरिजिन की तरफ आ रहा है, लेकिन वेलोसिटी को बढ़ाते हुए आ रहा है, इस तरफ से वेलोसिटी को बढ़ाते हुए आ रहा है। ये स्लोप हमें ये बता रहा है, ठीक, ये समझ में आ गया। अब देखो, अब अगर मान लो ऐसा ग्राफ आता, इसका क्या मीनिंग है, ध्यान से सुनना, इसमें चेक करो, ऑब्जेक्ट ओरिजिन से इस तरफ जा रहा है कि इस तरफ जा रहा है, तो राइट साइड जा रहा है, क्योंकि ये पॉजिटिव डायरेक्शन में, नीचे की तरफ नहीं आया, ठीक, राइट साइड की तरफ जा रहा है। अब बताओ कि वेलोसिटी उसका चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो वेलोसिटी चेंज हो रहा है, क्योंकि स्ट्रेट लाइन आता तो हम कहते कि वेलोसिटी चेंज नहीं हो रहा है, लेकिन ये तो कर्व आ रहा है, वेलोसिटी चेंज हो रहा है, ठीक। अच्छा, वेलोसिटी बढ़ रहा है कि घट रहा है, अब स्लोप देखेंगे। स्लोप कैसे देखेंगे, यहाँ पे देखो टेंजेंट ऐसे आ रहा है, यानी स्लोप ज़्यादा है, ज़्यादा है, कम है, कम है, कम है, कम हो गया, जीरो हो गया, स्लोप तो घट गया ना, ऐसे स्लोप घट गया, ये स्लोप घट रहा है, इसका क्या मीनिंग है कि वेलोसिटी घट रहा है, ठीक। पहले केस में फिर से सुनो, फिर से सुनो, ये बॉडी जो था, ये बच्चा जो था इस तरफ जा रहा है, ठीक, ये एक लाइन अगर स्ट्रेट आता है इसका मीनिंग ये है कि बच्चा वेलोसिटी अपना चेंज नहीं कर रहा है, लेकिन ये कर्व आने का मतलब वो वेलोसिटी चेंज हो रहा है, ठीक। अगर वेलोसिटी चेंज हो रहा है तो बढ़ रहा है या घट रहा है कैसे पता चलेगा, ये कर्व पे आप स्लोप ड्रॉ करो, टेंजेंट ड्रॉ करो। टेंजेंट देखो ये सीधा, ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, देखो स्लोप घट गया, यानी ये उस तरफ जा रहा है, अपना वेलोसिटी घटाते हुए, डिक्रीज करते हुए। ये स्लोप ये बता रहा है कि वेलोसिटी उसका इस तरफ जाने में घटता जा रहा है। समझ में आ गया बात? चलो अब बताओ ये क्या मतलब है इसका, ठीक है, ऐसा ग्राफ आ रहा है, इसका मीनिंग बताओ। देखो यहाँ पे वेलोसिटी ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है, ये ग्राफ ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है, जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है उसका डिस्टेंस कम हो रहा है, यानी वो ओरिजिन की तरफ आ रहा है। कहाँ से? इस तरफ से ओरिजिन की तरफ आ रहा है, ठीक, ओरिजिन की तरफ आ रहा है, लेकिन स्ट्रेट क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि उसका वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं होगा, वेलोसिटी चेंज हो रहा होगा। ठीक, वेलोसिटी चेंज हो रहा है तो बढ़ रहा है कि घट रहा है, तो वो हम स्लोप से पता कर लेंगे। स्लोप देखो ऐसे था, ज़्यादा था, कम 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 कम, स्लोप ऐसे हो गया, देख रहे हो, स्लोप ऐसे हो गया, यानी वेलोसिटी उसका घट रहा है। ठीक, वह पेड़ की तरफ आ रहा है वेलोसिटी घटाते हुए। समझ में आ गया बात? इसमें क्या हो रहा था, वो पेड़ से दूर जा रहा था, पेड़ से इस तरफ जा रहा था वेलोसिटी घटाते हुए। ये वेलोसिटी घटाते हुए दिख रहा है, देखो स्लोप घटता हुआ जा रहा है, इसमें भी स्लोप घटता हुआ जा रहा है, लेकिन इन दोनों में डिफरेंस क्या है, ये पेड़ से, ये वाला, ये वाला पेड़ से दूर जा रहा था, ये वाला ऊपर वाला ये पेड़ के तरफ आ रहा है, पेड़ के नज़दीक आ रहा है। दोनों ग्राफ में अंतर समझ में आया? चलो अब देखना ध्यान से, मान लो अब ऐसे ये हो रहा, ठीक है, इसका क्या मीनिंग है? अब सोचो यहाँ पे ये स्ट्रेट लाइन आता तो क्या होता, यानी वो जो बच्चा है वो इस तरफ भाग रहा है बिना वेलोसिटी को चेंज किए, ठीक, वेलोसिटी अपना कांस्टेंट रख के वो लेफ्ट साइड की तरफ भाग रहा है, ऐसा होता, लेकिन ये स्ट्रेट लाइन नहीं आ रहा है, ये टेढ़ा हो गया, ऐसे चला गया, यानी ये स्ट्रेट लाइन होता तो कांस्टेंट वेलोसिटी बताता, कांस्टेंट वेलोसिटी नहीं है, वेलोसिटी चेंज हो रहा है। अब देखना है ऑब्जेक्ट इस तरफ जा रहा है या इस तरफ जा रहा है, यानी ये निगेटिव से पेड़ की तरफ जा रहा है या पेड़ से दूर जा रहा है। देखो ध्यान से देखना, यहाँ पे इसका क्या हो रहा है, हाइट चेंज हो रहा है, देख रहे हो ना, हाइट चेंज हो रहा है, हर एक पॉइंट पे हाइट चेंज हो रहा है, यानी ये पेड़ से दूर जा रहा है। लेकिन ये ऐसा टेढ़ा क्यों आ रहा है? इसका मतलब है कि देखो स्लोप ऐसे है, ऐसे है, ऐसे है, ऐसे है, स्लोप सीधा हो गया, यानी ऑब्जेक्ट हो सकता है जाके रुक गया हो, यानी यहाँ से वो इस तरफ जा रहा था लेकिन अपना वेलोसिटी को घटाते हुए जा रहा था, वेलोसिटी कम होते जा रहा, यानी ऑब्जेक्ट इधर आके कहीं पर रुक गया होगा। देखो ये स्लोप सीधा हो गया, मान लो ये पूरा स्ट्रेट हो जाए ऐसे, यानी वो ऑब्जेक्ट यहाँ जाके रुक गया होगा। मैंने बताया है कि जब ये पैरेलल हो जाएगा टाइम एक्सिस के, यानी बॉडी रुक गया, ठीक है, ये वेलोसिटी घटते हुए जा रहा है और यहाँ पे बॉडी आके रुक गया। ये समझ में आ गया बात। चलो अगर मान लो ये ऐसा होता तो क्या होता, ठीक, ये निगेटिव क्या दिखा रहा है कि पेड़ से इस तरफ लेफ्ट साइड तरफ कोई भी चीज़ हो रहा है। अब ये वेलोसिटी, वेलोसिटी बढ़ रहा है या घट रहा है, क्योंकि स्ट्रेट तो है नहीं, वेलोसिटी बढ़ेगा या तो घटेगा। तो हम लोग वेलोसिटी बढ़ रहा है कि घट रहा है कैसे पता करेंगे, तो स्लोप देखेंगे। देखो स्लोप ये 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 बढ़ते जा रहा है, स्लोप बढ़ते जा रहा है, देख रहे हो ये स्लोप बढ़ते जा रहा है, ठीक है। तो ये स्लोप बढ़ने का क्या मतलब, वेलोसिटी बढ़ रहा होगा, इस तरफ जा रहा है लेकिन वेलोसिटी बढ़ रहा है। समझ में आ गया बात। ये वाला क्या दिखा रहा है, इस तरफ जा रहा है, ये वाला वेलोसिटी घट रहा है। ये ऐसे क्या दिखा रहा है कि ये पेड़ से लेफ्ट साइड जा रहा है लेकिन वेलोसिटी उसका बढ़ रहा है, ठीक। अच्छा, अब ये हो गया। अब ऐसा होता तो सोचो क्या होता, ये ऐसा। अब क्या होगा बताओ। देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि ऑब्जेक्ट जो है वो ओरिजिन की तरफ आ रहा है, यानी वो पेड़ से नज़दीक आ रहा होगा, ये पेड़ से नज़दीक आ रहा होगा, इस तरफ से पेड़ की तरफ जा रहा होगा, ठीक है। अच्छा, वेलोसिटी बढ़ रहा है या घट रहा है कैसे पता चलेगा, स्लोप देखो, यहाँ पे देखो स्लोप ऐसे है, ऐसे है, ऐसे ऐसे, स्लोप क्या हो रहा है, बढ़ते जा रहा है। स्लोप तो मेरा बढ़ते जा रहा है, ऐसे हो जा रहा है, देखो सीधा हो गया, एकदम स्लोप सीधा हो गया। इसका मतलब है कि वेलोसिटी बढ़ते जा रहा है, यानी वो इस तरफ से दौड़ते हुए पेड़ की तरफ जा रहा है लेकिन उसका वेलोसिटी बढ़ रहा है। चलो अच्छी बात है, वेलोसिटी उसका बढ़ रहा है, इसलिए इसका ग्राफ इस तरह से आया, ठीक। अच्छा, और क्या होगा, अब ऐसा समझो, अब ये दोनों को एक साथ समझो क्या हो रहा है, इन दोनों में बताओ क्या हो रहा है। इसमें क्या हो रहा है, इसमें ये हो रहा है कि ऑब्जेक्ट जो है, जो बच्चा है, वो यहाँ से इस तरफ से ओरिजिन की तरफ भागते हुए इधर जा रहा है, देखो ऐसे, लेकिन वेलोसिटी बढ़ रहा है कि घट रहा है कैसे पता चलेगा, देखो स्लोप बढ़ रहा है, यानी वेलोसिटी बढ़ाते हुए वो ऐसे आया और ओरिजिन को क्रॉस कर गया, यानी वो पेड़ को क्रॉस करके इस तरह भागना शुरू कर दिया, ठीक है। और वो भी वेलोसिटी को बढ़ाते हुए, ये वाला वेलोसिटी को बढ़ाते हुए वो पेड़ से इस तरफ आया, क्रॉस किया इसको और ये इधर भागना शुरू कर दिया, लेफ्ट साइड में निगेटिव डायरेक्शन में आ गया। इसको देखो ये क्या कर रहा है, ये भी अपना वेलोसिटी को बढ़ाते हुए, देखो वेलोसिटी बढ़ रहा है ना, वेलोसिटी को बढ़ाते हुए निगेटिव डायरेक्शन से, मतलब यहाँ से वो दौड़ते हुए आया, ओरिजिन को इस पॉइंट पे क्रॉस कर गया, इस सेकंड पे ओरिजिन को क्रॉस किया, यानी पेड़ को क्रॉस किया और इस तरह भागना शुरू कर दिया। देखो ऐसे आ रहा है ग्राफ, यानी यहाँ पे वेलोसिटी इसका बढ़ता जा रहा है। दोनों में अंतर समझ में आया। इसमें, इसमें क्या हो रहा है, वो उस तरफ से दौड़ते हुए आ रहा है और निगेटिव की तरफ चला गया, यानी ये पेड़ को क्रॉस करके इस तरह भाग रहा है और वेलोसिटी उसका क्या हो रहा है, बढ़ते जा रहा है। अब बताओ मुझे आप, ये है एक बच्चा और ये है दूसरा बच्चा, अब ये दोनों ग्राफ ऊपर नीचे क्यों आ रहा है और इसका क्या मीनिंग है वो बताओ। ये ए जो है वो ओरिजिन से दूर जा रहा है, राइट साइड की तरफ जा रहा है, इसका वेलोसिटी स्लोप ये है और इसका स्लोप ज़्यादा है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि ए जो है बी से धीरे धीरे चल रहा है, बी ज़्यादा स्पीड में चल रहा है, इसका वेलोसिटी ज़्यादा है, वेलोसिटी ज़्यादा, ठीक है, वेलोसिटी बी का ज़्यादा है, इसलिए ये ऊपर आया। देखो स्लोप क्या हो रहा है, इसका बढ़ गया, स्लोप इसका ज़्यादा है तो बी का वेलोसिटी ज़्यादा है। लेकिन ए और बी दोनों यहाँ से शुरू किया और इस तरफ भागना शुरू किया राइट साइड की तरफ। लेकिन स्ट्रेट लाइन क्यों आ रहा है? स्ट्रेट लाइन ये आ रहा है कि बी का वेलोसिटी और ए का वेलोसिटी कांस्टेंट है, कांस्टेंट है, बी का ज़्यादा है और ए का कम है, लेकिन दोनों का कांस्टेंट रह रहा है, चेंज नहीं हो रहा। अब इसी में चेंज होगा तो ये कर्व आ जाएगा, ये ऐसे होगा, ये ऐसे हो जाएगा, कर्व हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गया बात। अब देखो, अब बहुत सारा ग्राफ हम लोग एक बार में ड्रॉ करते हैं और उसको समझने का कोशिश करते हैं कि यह क्या हो रहा है। ऐसा है मान लो, एक ऐसा है, ये ऐसा है और ये मान लो ये ऐसा है। चलो बताओ क्या हो रहा है यहाँ पे। ये वाला ग्राफ को चेक करो, ये ऐसे नीचे जो आ रहा है, ठीक है, ये वाला ग्राफ, इसमें क्या हो रहा है? इसमें ये हो रहा है कि ऑब्जेक्ट जो है वो ओरिजिन की तरफ आ रहा है अपना वेलोसिटी बढ़ाते हुए, ठीक है, ओरिजिन की तरफ आ रहा है, यहाँ पे क्रॉस कर गया ओरिजिन से, ये पेड़ से क्रॉस कर गया और अपना वेलोसिटी बढ़ाते हुए यहाँ से ये गुजर गया, यहाँ से निकल गया, ठीक। अच्छा, इसका देखो ये क्या हो रहा है, ये यहाँ से उस तरफ जा रहा है, ये उस तरफ जा रहा है, लेकिन अपना वेलोसिटी को कम करते हुए जा रहा है, यानी ब्रेक लगा दिया होगा, ये वेलोसिटी इसका यहाँ से क्या हो रहा है, कम होते जा रहा है इस तरफ, ठीक, ये वाला दिखा रहा है। अच्छा, ये क्या दिखा रहा है बोलो, ये वाला ग्राफ क्या दिखा रहा है? ये दिखा रहा है कि वो निगेटिव डायरेक्शन में बढ़ रहा है, इस तरफ लेफ्ट साइड बढ़ रहा है और अपना वेलोसिटी बढ़ा रहा है। देखो यहाँ पे ये स्लोप बढ़ते हुए जा रहा है, यानी अपना वेलोसिटी बढ़ाते हुए यहाँ से स्टार्ट किया और इस तरह भागना शुरू किया वेलोसिटी को बढ़ाते हुए। लास्ट ये वाला, ये ग्राफ क्या दिखा रहा है, देखो ये वाला ग्राफ क्या दिखा रहा है, ठीक, ये वाला देखना ध्यान से। इसमें क्या हो रहा है कि वो अब बच्चा जो है वो ओरिजिन की तरफ जा रहा है, यानी वो इस तरफ से इस तरफ की तरफ भाग रहा है, ठीक। लेकिन कैसे, कैसे भाग रहा है, देखो यहाँ पे स्लोप को घटाते हुए, स्लोप को बढ़ाते हुए, स्लोप को बढ़ाते हुए भाग रहा है, यानी यहाँ से वो वेलोसिटी उसका बढ़ते हुए जा रहा है। इस पॉइंट पे, इस सेकंड पे वो ओरिजिन को क्रॉस कर गया, यहाँ से ये पेड़ से क्रॉस कर गया और आगे भी भागता चला गया वेलोसिटी को बढ़ाते हुए। समझ में आ गया? इस तरह से हम लोग ग्राफ को समझते हैं। आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, उसमें हम लोग वेलोसिटी टाइम ग्राफ को देखेंगे। Thank you so much for watching.
Yeah. Came at 17.